हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं TEACHING APTITUDE को 25 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। अगर आप यह देख लेते हैं वीडियो तो आपकी तैयारी जो हो रही है उसमें मतलब आप, आपको बहुत ही मदद मिलने वाली है। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएंगे कि 25 में आपका कितना सही है, यानी 20 तो एटलीस्ट सही होना ही चाहिए, क्योंकि अगर 20 सही नहीं होता है तो आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाइएगा कि आपका कितना सही हुआ, 25 में कितने मार्क्स आए। और तो चलिए बिना देर के आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पहला सवाल। और ये सीट नंबर आपको बतला दें 23 है। तो चलिए आज हम लोग सवाल लिए हैं किताब से ही, तो देखिए देख सकते हैं कि छात्रों को यौन शिक्षा संबंधी शिक्षा देने के लिए उसे पाठ्यक्रम में समावेश करने के बारे में आपका मत है। यानी यौन शिक्षा देने के संबंध में आप एक टीचर हैं तो आपका क्या इसमें मत हो सकता है। ऑप्शन नंबर दिया गया ए कि इससे छात्रों को गलत वातावरण का विकास होगा, समाज में जागृति के लिए आवश्यक है, या समाज में फैली भ्रांतियां दूर होगी, इससे उत्पन्न होने, होने वाली बुराइयों से बचा जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे डी सबसे उत्तम होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इससे जो होने वाली है बुराई उससे बचा जा सकता है। यौन शिक्षा देना ही चाहिए, सबको जागृत करना चाहिए। तो उसके बजाय आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि इसकी बुराइयों से बचें। तो चलिए यहाँ पे दो नंबर सवाल दिया गया कि प्रैक्टिकल करके सीखना अधिक उपयोगी है, क्योंकि जो प्रैक्टिकल करके जो सीखते हैं उस वो सबसे उपयोगी होता है। क्यों? यह अधिक रुचिकर होता है, कक्षा का अनुशासन बनता है, इससे बच्चे व्यस्त रहते हैं, या बच्चों की यानी क्रियाशीलता पसंद है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो बतला दें ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बच्चों को क्या आता है, क्रियाशीलता पसंद होता है, तो इसलिए प्रैक्टिकल करके सीखना सबसे अधिक उपयोगी है। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे तीसरा नंबर सवाल दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि राष्ट्रीय शैक्षिक सर्वेक्षण के अनुसार बच्चों के विद्यालय छोड़ने का क्या कारण होता है। विद्यालय की पाठ्यचर्या को नीरस पाते हैं, कार्य करना चाहते हैं, बालकों की इच्छा से, या उपयुक्त बी और सी। तो तीन का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपको बतला दें ये, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं, विद्यालय की पाठ्यचर्या को नीरस पाते हैं इसलिए विद्यालय छोड़ देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चार नंबर सवाल दिया गया है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि छात्रों को गृह कार्य समय से करने के लिए आप क्या करेंगे, यानी होमवर्क समय से करने के लिए छात्रों को आप क्या करेंगे। गृह कार्य के महत्व को बताएंगे, छात्र को उसकी योग्यता अनुसार गृह कार्य देंगे, या यथासंभव छात्रों की सहायता करेंगे, या उनके कार्य की प्रेरणा लेंगे।
तो चार का सी हो जाएगा, यानी यथासंभव आप छात्रों की क्या करेंगे, सहायता करेंगे ताकि वो अपने गृह कार्य को समय पे पूरा कर सके। इसके लिए आप यथाशीघ्र यानी यथासंभव सहायता करेंगे। चलिए यहाँ पे पाँच नंबर सवाल हम लोग देखेंगे और दिया गया है कि यदि छात्र पाठ्य वस्तु में रुचि नहीं ले रहा है तो आप क्या करना पसंद करेंगे? तो शिक्षण को रोचक बनाएंगे, या स्वयं शिक्षण में रुचि लेंगे, या रुचि लेने वाले छात्रों को उदाहरण देंगे, या अरुचि का कारण जानने का प्रयास करेंगे। तो आप तो रुचिकर बनाएंगे ही, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा ये ऑप्शन नंबर डी सही होगा, क्योंकि अरुचि होने का कारण तो पता करेंगे, उसके बाद आप रुचिकर उसको बनाएंगे। तो सबसे पहले जो विधि अपनाएंगे वो अरुचि का कारण जानने की प्रयास करेंगे। तो ऑप्शन नंबर पाँच का डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे सिक्स नंबर सवाल दिया गया है कि छात्रों में अनुशासन बनाए रखने के लिए एक शिक्षक की कौन सी भूमिका सराहनीय है? यानी जो छात्र हैं उनमें अनुशासन बनाए रखने के लिए आप कौन सी भूमिका होगी जो आपको सराहनीय होगा? शिक्षक की अपनी योग्यता, या शिक्षक का विचार, शिक्षक का व्यक्तित्व, या शिक्षक की कक्षा प्रबंधन की क्षमता। तो यही ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि आपकी किस प्रकार कक्षा को प्रबंध करते हैं, क्लास मैनेजमेंट कैसे करते हैं, यह सराहनीय भूमिका होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है सात नंबर सवाल की अपने विद्यालय के छात्रों को अनुशासित रखने हेतु निम्न में कौन सा उपाय सर्वोत्तम है? यहाँ पे सर्वोत्तम उपाय पूछ रहा है। अनुशासन पर भाषण देना, अनुशासन पर छात्रों को लेख लिखने के लिए कहना, या शिक्षकों को अनुशासन में रहना, या अनुशासित छात्रों को पुरस्कार देना। तो बतला दें आपको सात का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। यानी अनुशासित छात्रों को पुरस्कार देंगे ताकि वो लोग और क्या होते हैं, प्रेरित होंगे और इससे अनुशासन बना रहेगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आठ नंबर सवाल दिया गया है कि एक छात्र के रूप में कक्षा में अच्छा अनुशासन रखने के बारे में आपका मत है। शिक्षक को छात्रों से सहानुभूति रखनी चाहिए, शिक्षक को विषय विशेषज्ञ होना चाहिए, विशेषज्ञ होना चाहिए, या छात्रों को समझने की शैली अच्छी होनी चाहिए, कक्षा में अधिक का अधिक काम देना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर यानी आपको बतला दें आठ का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, छात्रों को समझने की शैली अच्छी होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे दिया गया है कि नौ नंबर सवाल, यदि कोई छात्र अध्यापक के साथ दुर्व्यवहार करे तो अध्यापक को शांत रहना चाहिए क्योंकि छात्र ना समझ होता है, छात्र उदंड होता है, यदि छात्र समझदार हो तो वह ऐसा करेगा ही नहीं, या छात्र के दुर्व्यवहार से क्रुद्ध होकर छात्र को दंड देना आपको शोभा नहीं देता है। तो आप एज अ टीचर अगर सोचेंगे तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर यानी आप क्रोधित नहीं होंगे और क्रोधित होकर दंड देना ये उचित नहीं है, आपको शोभा नहीं देता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है सवाल दस नंबर सवाल यहाँ पे देखेंगे और दिया गया है कि किंडरगार्टन शिक्षा पद्धति निम्नलिखित में से किस पर जोर देती है? बच्चों को का मनोवैज्ञानिक विज्ञान समझने पर, इंद्रियों की शारीरिक प्रशिक्षण पर या प्राकृतिक घटना घटनाओं के परीक्षण पे, निरीक्षण पे या पठन और लेखन कौशल पे। तो किंडरगार्टन के अनुसार इंद्रियों के यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी इंद्रियों के शारीरिक प्रशिक्षण पे जोर देती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे ग्यारह नंबर सवाल दिया गया कि लड़कियों में शिक्षा की उन्नति के लिए आप क्या सुझाव देंगे? लड़कियों के लिए पृथक विद्यालय खोलेंगे या सम, समर्थनकारी सेवाएं प्रदान करेंगे या शिक्षा निःशुल्क और अनिवार्य करना है या लड़कियों के अभिभावकों को शिक्षित करना है? तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, यानी शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य कर देना है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे दिया गया है बारह नंबर सवाल कि बच्चों को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? तो बारह का क्या हो जाएगा? परिवार से, विद्यालय से, सांस्कृतिक केंद्र से या धार्मिक संस्था से। तो आपको बता दें ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सबसे पहले तो आपको परिवार से ही समाजीकरण का पहला पाठ ज्ञात होता है, सीखने को मिलता है। चलिए तेरह नंबर सवाल देखेंगे, यहाँ पे दिया गया है कि छात्रों को मूल्यों की शिक्षा देना आवश्यक है क्योंकि इससे उनका बौद्धिक विकास बढ़ेगा, माता पिता प्रसन्न होंगे, उनमें सद्गुणों के प्रति आस्था और सजगता बढ़ेगी या वह एक वह भी एक शिक्षा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सी है ये उपयुक्त है, यही होगा, यानी उनमें सद्गुणों के प्रति आस्था और सजगता बढ़ेगी। चलिए यहाँ पे चौदह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि विद्यालय में पर्यावरण शिक्षा की व्यवस्था आपके विचार से छात्रों में पर्यावरण चेतना जगाने के लिए आवश्यक है या छात्रों पर अतिरिक्त बोझ बढ़ाना है या उनके मनोरंजन का साधन है या अध्यापकों को कार्य देना है। तो आपको बतला दें ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी छात्रों को पर्यावरण चेतना जगाने के लिए बहुत ही आवश्यक है। चलिए यहाँ पे पंद्रह नंबर सवाल हम लोग देखेंगे, दिया गया है कि विद्यालय में पर्यावरण शिक्षा दी जा सकती है। यहाँ पे शिक्षा दी जा सकती है भाषण द्वारा, लेखों द्वारा, खेलकूद द्वारा या स्वयं अपनाकर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, यानी स्वयं अपनाकर जो पर्यावरण शिक्षा है वो दी जा सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखेंगे सोलह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि बच्चों में स्व अनुशासन की भावना किस प्रकार पैदा की जा सकती है? उन्हें कठोर अनुशासन में रखकर, उन्हें अनुशासन में रखने के लिए लाभ बताकर, अनुशासनहीनता पर उन्हें दंड देकर या उन्हें ज़िम्मेदारी सौंप कर। तो सोलह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उन्हें ज़िम्मेदारी सौंप कर आपको अनुशासन आराम से बना सकते हैं अपने कक्षा में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर सवाल दिया गया है कि आप किसी कार्यक्रम के बारे में अपनी कक्षा के छात्रों को कुछ हिदायत देते हैं, यदि कोई छात्र उन हिदायतों को समझ नहीं पाता है तो आप क्या करेंगे? उसकी ओर ध्यान नहीं देंगे, जोर से बोलकर हिदायत देंगे, हिदायत को सरल भाषा और छोटे छोटे टुकड़ों में बांटकर उसे समझाएंगे या उस छात्र को अयोग्यता पर उसे झाड़ देंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। आप यथासंभव बहुत ही छोटे छोटे सरल भाषा में जिस प्रकार वो समझ पाए समझ जाए उसको आप समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए यहाँ पे अठारह नंबर सवाल देख सकते हैं, दिया गया है कि यदि कक्षा में कोई छात्र आपसे दुर्व्यवहार करता है तो आप क्या करेंगे? दुर्व्यवहार करेगा तो क्या करेंगे? प्राचार्य से उसके निष्कासन की संतुष्टि करेंगे, तुरंत उसे सजा देंगे, कारणों का पता करके उपचारात्मक कदम उठाएंगे या अभिभावक को सूचित करेंगे। तो आपको बता दें अट्ठारह का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी कारण का पता लगाएंगे कि ऐसा व्यवहार वो क्यों कर रहा है, तभी आप उसके साथ जो भी उपचार कर सकते हैं, उसका निदान कर सकते हैं, उस समस्या का समाधान कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे उन्नीस नंबर सवाल दिया गया है कि शिक्षक जब कक्षा में बच्चों को डांटता है तो इससे कक्षा में शोर मचने लगता है, बच्चे एक दूसरे को सुधारने में लग जाते हैं, शिक्षक के प्रति आदर बढ़ जाता है, भविष्य में अच्छे बच्चे उसकी डांट से बचना चाहते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। यानी जो अच्छे बच्चे होते हैं वो बार बार ऐसी डांट न सुने, उससे बचना ही चाहेंगे आने वाले कक्षा में यानी भविष्य में, तो डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं बीस नंबर यानी बीस नंबर सवाल दिया गया है कि विद्यालय शिक्षा का उद्देश्य हर बच्चे में किस चरित्रिक विशेषता का विकास करना है? स्वावलंबन, आज्ञाकारिता या विनोदी प्रियता या संवेदनशीलता। तो बीस का आपको बता दें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यानी स्वावलंबन। चलिए यहाँ पे इक्कीस नंबर सवाल दिया गया है कि शिक्षक को समाज में अपना स्थान बन यानी स्थान बनाने के लिए चाहिए, शिक्षक को समाज में अपना स्थान बनाने के लिए चाहिए अपने दायित्व को ठीक से निभाए या किसी राजनीतिक पार्टी में रहना, समाज में अलग थलग रहना या सभी राजनीतिक पार्टियों में रहना। तो अपने दायित्व को अच्छी तरह से आप निभाएंगे तो आपका स्थान बखूबी बन जाएगा आपके समाज में। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है बाईस नंबर सवाल कि परिवार एक साधन है, औपचारिक शिक्षा का, अनौपचारिक शिक्षा का, निरौपचारिक शिक्षा का या दूरस्थ शिक्षा का। तो बतला दें ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अनौपचारिक शिक्षा का। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर सवाल दिया गया कि विद्यालयों में सामूहिक शिक्षण की व्यवस्था की जाती है क्योंकि हर समाज में शिक्षकों की संख्या प्रायः कम होती है, प्रधानाचार्य को इससे सरलता होती है, विद्यार्थियों की संख्या कम होती है, शासन ऐसा चाहता है। तो ऑप्शन नंबर यानी तेईस का क्या हो जाएगा, ए वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या होता है कि हर समाज में शिक्षकों की संख्या प्रायः कम ही होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस नंबर सवाल यहाँ पे दिया गया है कि आपके विद्यालय में एक दीपावली मेले की व्यवस्था की गई है, आप क्या करना पसंद करेंगे? केवल मेला देखने जाना है, कार्यक्रम में भाग लेना है, कुछ बेचने के लिए दुकान लगाना है, आगंतुकों को निःशुल्क पानी वितरण करना है। तो आपको क्या करना है, कार्यक्रम में भाग लेना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे पच्चीस नंबर सवाल ये कि यदि एक विद्यार्थी कोई सम्मान नहीं देता, यानी एक विद्यार्थी कोई सम्मान नहीं देता है तो आप उसकी ओर ध्यान नहीं देंगे, परीक्षा में उसे कम अंक देंगे, उससे माता पिता से बात करेंगे, उसे डांटेंगे। तो आपको बता दें सम्मान दे या ना दे आप उस पर ध्यान देने की कोशिश नहीं करेंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, ए राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे पच्चीस सवाल और महत्वपूर्ण सवाल। आप बताएंगे ज़रूर कि आपका कितना सही हुआ है इस मतलब सेट में। तो इस वीडियो के यहीं पे स्टॉप करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।